शो की शुरुआत एक पानी के नीचे के विस्फोट से होती है जो एक छिपे हुए रहस्य को उजागर करता हुआ प्रतीत होता है। सतह पर हम एक तेल रिग देख सकते हैं जिसका नाम है समंदर के बीच में किनलॉच ब्रावो। कई श्रमिक महीनों से वहां थे और अंततः वे घर लौट रहे हैं। फिर हम एक मजेदार कर्मचारी को देखते हैं। उन्होंने बाज का नाम रखा जो वीडियो गेम खेल रहे हैं और बाद में घर वापस हेलीकॉप्टर में सवार होने के लिए उत्साहित हैं। ऑफशोर रिग के प्रबंधक मैग्नस को अपने वरिष्ठों से कॉल आती है। उसे बताया जाता है कि एक पावर फेल होने के कारण हेलीकॉप्टरों में देरी हो गई है, जिससे वे हमेशा के लिए फंस गए हैं। जबकि मैग्नस परेशान है और पूछता है कि वे उसके कर्मचारियों को लेने कब आ रहे हैं, लेकिन इससे पहले कि हमें कोई जवाब मिल सके, फोन अचानक कट जाता है। इस बीच स्थान पर संपूर्ण संचार प्रणाली ठप हो जाती है, जिससे वे किसी से संपर्क नहीं कर पाते। यह बाज के लिए बिल्कुल सही है जो सिर्फ वीडियो गेम खेलना चाहता है। अब मैग्नस एक बैठक बुलाता है और घोषणा करता है कि हेलीकॉप्टर इस समय उन्हें लेने नहीं आ रहे हैं। इससे हर कोई बहुत चिंतित हो जाता है। एक आ रहे हैं। कॉटन विशेष रूप से कठिन है और जानना चाहता है कि वे घर कब लौट रहे हैं। वह मैग्नस को डांटना शुरू कर देता है और अपनी सभी समस्याओं के लिए उसे दोषी ठहराता है। अचानक बिजली चली जाती है, जिससे हर कोई घबरा जाता है। संचार अधिकारी, जिसका नाम फुलमर है, पावर रूम में जाता है और पाता है कि सभी जनरेटर अप्रत्याशित रूप से काम करना बंद कर चुके हैं और कोई विकल्प नहीं होने पर क्रू को फिलहाल बैकअप बैटरियों पर निर्भर रहना पड़ता है। अभी के लिए मैग्नस चिंतित है और एक बचाव जहाज से संपर्क करने की कोशिश करता है, सिर्फ यह जानने के लिए कि रेडियो भी बंद है। थोड़ी देर बाद पूरा रिग हिलने लगता है हिंसक रूप से और उत्पादन मॉड्यूल में आग लगने लगती है। फिर मैग्नस आदेश देता है कि मॉड्यूल को तुरंत बंद कर दिया जाए। ऑन एंड बोर्ड वैज्ञानिक रोज इसका विरोध करती हैं क्योंकि उनका कोटा अभी पूरा नहीं हुआ है और इससे कंपनी को वित्तीय नुकसान हो सकता है।
जो भी हो, सुरक्षित कर्मचारी हैं।
हालांकि मैग्नस थेवीम को जवाब देते हैं, उसके लिए इससे अधिक महत्वपूर्ण है और कंपनी की आर्थिक स्थिति आश्चर्यजनक रूप से अच्छी नैतिकता। मैग्नस जा रहा है निश्चित रूप से मरना। ड्रिल्स को बंद करने के बाद भी एक और शक्तिशाली झटकों की श्रृंखला क्षेत्र को हिला देती है। इसके बाद समूह बाहर देखता है और एक घने धुंध की लहर को देखता है। वे तेजी से उनकी ओर आ रहे हैं। घबराए हुए फुलमर कहता है कि उनके लिए कोई हेलीकॉप्टर नहीं आ रहा है। फिर मजदूर अंदर लौट आते हैं क्योंकि लाइन में नेविगेट करना असंभव है। ऐसे मौसम में जीवन रक्षक नौका। इसके बाद मैग्नस फैसला करता है कि वे केवल तभी जीवित रह सकते हैं जब वे संचार स्थापित करें। इसलिए वह फुलमर को रेडियो टावर का निरीक्षण करने और आवश्यक तैयारियां करने का काम सौंपता है। बाज को भी भेजने का फैसला करता है, हालांकि वह थोड़ा अनभिज्ञ है। कुछ देर बाद हट्टन आता है और मैग्नस को चेतावनी देता है कि रेडियो टावर पर चढ़ना बहुत खतरनाक है, लेकिन बाद वाला जोर देता है कि कोई और विकल्प नहीं। हट्टन बाज से कहते हैं कि उसे जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन बाज को लगता है कि वह उनके साथ अपनी चॉपर सीट वापस पा सकता है। मैग्नस फिर उसे अपनी सीट देने की पेशकश करता है अगर आप उसे ठीक कर लेता है। इसके बाद बाज पूरी तरह से सीढ़ी चढ़ता है, करीब से उसका पीछा करता हुआ। एक समय पर वह घबरा जाता है और नीचे फुलमर को नहीं देख पाता। वह फिर एक पक्षी से चौंक जाता है और लगभग गिर जाता है, लेकिन उसके हार्नेस द्वारा बचा लिया जाता है। बाद में जब फुलमर उपकरण पर काम कर रहा होता है, बाज उसे चिढ़ाने लगता है, यह दावा करते हुए कि उसे हेलीकॉप्टर पर जगह के लिए हटा दिया गया क्योंकि वह डेट कर रहा है। फिर वह फुलमर का अपमान करता है, यह सुझाव देता है कि उसके करीब जाना लंबे समय में मदद नहीं करेगा। यह सुनकर फुलमर क्रोधित हो जाता है और बाज को रेलिंग के खिलाफ धक्का देता है, यह मांग करते हुए कि वह अपना बकवास बंद करे जब वह उपकरण काम करना शुरू करेगा।
दोनों जाने की तैयारी करते हैं। बाज गलती से वोल्ट मीटर गिरा देता है, लेकिन गुस्से में फुलमर उसे छोड़कर आगे बढ़ जाता है। इस बीच मैग्नस और हटन रेडियो टावर के नीचे खड़े होकर एक दूसरे से बहस कर रहे हैं। अचानक वे तब चौंक जाते हैं जब बाज का शरीर जमीन पर गिर जाता है। मैग्नस मदद के लिए बुलाता है और एक युद्ध चिंतित रोज जल्दी से उस जगह पर भागती है। उसे फुलमर का मृत मिलना देखकर काफी राहत मिलती है। अभी भी खड़ा है। बाद वाला फिर समझाता है कि बाज उसके बाद नीचे उतर रहा था, लेकिन उसे नहीं पता क्या हुआ। इसके बाद एक मेडिकल कर्मी जिसका नाम कैट है आता है और बाज को चिकित्सा कक्ष में ले जाता है। वो कहती है कि उसे मुख्य भूमि के अस्पताल में स्थानांतरित करने की आवश्यकता है क्योंकि उसकी चोटें असहनीय हैं। हटन मांग करता है कि कैट उसे ठीक कर दे, लेकिन वह जोर देती है कि वह केवल उसे स्थिर कर सकती है और उसका साथ दे सकती है, आरामदायक तब तक जब तक वह हो सकता है। यह सुनकर गुस्से में हटन कमरे के चारों ओर वस्तुओं को पटकना शुरू कर देता है। गुस्से में बाहर निकलने से पहले नियंत्रण कक्ष में फुलमर कोस्ट गार्ड से संपर्क करने की कोशिश करता है, लेकिन कोई जवाब नहीं मिलता। जब रोज उसे देखने आती है तो वह कबूल करता है कि उसे दोषी महसूस हो रहा है। बाज की रक्षा करने में सक्षम है। वह उसे सांत्वना देती है और कहती है कि उसे पहले से अंदाजा होना चाहिए था क्योंकि बाज पहले ही रास्ते में फिसल चुका था। ऊपर फुलमर उसे बताता है कि दुर्घटना से ठीक पहले वे वे बहस कर रहे थे क्योंकि बाज उनके रिश्ते के बारे में बुरा बोल रहा था। यह सुनकर रोज उसे चूमती है और उसे आश्वस्त करती है कि बाज की दुर्घटना उसकी नहीं है। वह बिल्कुल भी शक नहीं कर रही है, जो अपने आप में शक करने लायक है। बाद में जब कैट बाथरूम छोड़ रही होती है तो अचानक उसे गुस्से में भरे हटन द्वारा हमला किया जाता है। वह उसका गला घोंटने लगता है और मांग करता है कि बाज को किसी भी कीमत पर ठीक किया जाए। कैट, जो एक सेना के चिकित्सक हैं, जल्दी से आक्रामक व्यक्ति को नीचे पिन कर देते हैं और उसे फर्श पर छोड़ देते हैं। इस बीच चिकित्सा कक्ष में बाज धीरे धीरे होश में आता है और दीवार के नीचे क्या हुआ था इसका एक दृश्य देखता है जो पहले दिखाया गया था। ये दृश्य बाद में हटन मैग्नस से मिलने के लिए भागता है और घटना के लिए उसे दोषी ठहराता है। वह मांग करता है कि मैग्नस नौसेना को बुलाए या हेलीकॉप्टर लाने के लिए जो कुछ भी करना पड़े, लेकिन मैग्नस को एहसास होता है कि उससे बहस करने का कोई मतलब नहीं है, इसलिए वह चुपचाप कमरे से बाहर निकल जाता है। इसके बाद हटन मैग्नस के दस्तावेजों को देखना शुरू करता है और एक गोपनीय फाइल खोजता है। कुछ समय बाद हटन हेलीपैड पर पहुंचता है। वह सभी कर्मचारियों को इकट्ठा करता है और दावा करता है कि मैग्नस एक बड़ा राज छुपा रहा है और कोहरे और खराब मौसम के बहाने बना रहा है। वह मैग्नस पर आरोप लगाता है कि उसने बाज को टावर पर भेजा क्योंकि वह किसी बात से डर गया था। उसे सच बताने के लिए प्रेरित करता है उससे पहले कि वह उन्हें गोपनीय फाइल दिखाए। मैग्नस आगे बढ़ता है और सभी को सूचित करता है कि उनकी कंपनी ने पूरे किनलॉच क्षेत्र को बंद करने और हर किसी का रोजगार समाप्त करने की योजना बनाई है। वे नहीं चाहते थे कि वह यह प्रकट करे, उन्हें डर था कि कर्मचारी उसे छोड़ देंगे। डिकमीशनिंग प्रक्रिया से पहले मैग्नस कहते हैं कि अब उनकी प्राथमिकता उन्हें घर पहुंचाना है और यही वह करने जा रहे हैं। करने पहले कि चौंकाने वाले कर्मचारी जानकारी को समझ पाते, आकाश से छोटे छोटे कण गिरने लगते हैं जो बर्फ की तरह दिखते हैं, लेकिन वास्तव में राख है। तभी एक घायल बाज दिखाई देता है और उनकी आश्चर्य की बात यह है कि वे खोजते हैं कि उसका पहले से टूटा हुआ शरीर चमत्कारिक रूप से ठीक हो गया है। वह परेशान दिख रहा है, इसलिए कर्मचारी उसकी मदद के लिए दौड़ते हैं और उसे एक जैकेट देते हैं। बाज फिर दावा करने लगता है कि बहुत देर हो चुकी है क्योंकि पहले से ही बंदूक। फिर वह फिर से बेहोश हो जाता है, इसीलिए अन्य कर्मचारी उसे औषधालय ले जाते हैं। स्मृति। थोड़ी देर बाद वह जागता है और खुद को स्ट्रेचर पर पाता है। रोज पूछती है कि उसने हेलीपैड पर क्या कहा था, लेकिन बाज दावा करता है कि उसको कुछ याद नहीं है। वह बस इतना कहता है कि कोहरे में कुछ था और उसने अपने सिर में आवाजें सुनी है। कैट तब उससे रक्त का नमूना लेने की कोशिश करती है, जिससे वह नाराज हो जाता है। वह आक्रामक हो जाता है और सहयोग करने से इनकार कर देता है, लेकिन लड़कियां उसे रोक लेती हैं और किसी तरह उसका खून ले लेती हैं। इस समय बाज बहुत डरा हुआ दिखाई देता है और दावा करता है कि एक विशाल लहर रास्ते में है। बाकी के छोड़ने के बाद वह अपने घाव की जांच करता है। घाव और कुछ चमकदार वस्तुओं को देखता है जो उपचार प्रक्रिया को तेज करती हैं। नियंत्रण कक्ष के बाहर टीम देखती है कि नीचे से एक प्रकाश चमक रहा है। एक कर्मचारी जिसका नाम लेक है बाहर जाता है और इसे स्टैंड बाय पोत द्वारा भेजे गए मोर्स कोड के रूप में पहचानता है। फिर चालक दल को एहसास होता है कि यह संदेश एक पैन है या संभावित सहायता। उसने फुलमर को निर्देश दिया कि वह जहाज के चालक दल के साथ संचार स्थापित करने के लिए डेक पर रोशनी चमकाकर संदेश का जवाब दे। इस बीच हम देखते हैं कि हट्टन को एक कमरे में रखा गया है। इसमें अवरोधों के दौरान वह पाता है कि उसके घाव चमत्कारिक रूप से ठीक हो गए हैं।
चिकित्सा बस।
अचानक उसे भयंकर सिरदर्द होता है और उसका सोने का दांत गिर जाता है। इसके बाद वरिष्ठों द्वारा निरस्त्रीकरण पर चर्चा की जा रही होती है जब कैट दौड़कर आती है कि बाज गायब है। इस बीच एक पुलविन को एक केबिन में बाज मिलता है जो खिड़की पर अजीब प्रतीक बना रहा है और कुछ बड़बड़ाते हुए बूढ़ा आदमी पूछता है कि क्या हो रहा है और बाज बताता है कि उसके सिर में बहुत सारी आवाजें हैं और उसे दुर्घटना से बचना नहीं चाहिए था। ब्लैक ठंड से कांप रहा है और उसे गर्म होने की जरूरत है, इसलिए वह कैट के क्लिनिक में चुपके से घुसता है और दम रखता है, लेकिन जल्द ही उसके पूरे शरीर में दर्द होने लगता है।
खाता हूँ।
उसकी छाती के टैटू फीके पड़ जाते हैं और उसकी आंखें, हथेलियां और शरीर खून बहने लगते हैं। दर्द में चिल्लाता है क्योंकि खून उसके रोम छिद्रों से बहता रहता है। कुछ समय बाद एक कर्मचारी लेक्स का खाना पहुंचाने आता है, लेकिन उसे मृत पाता है। वह तुरंत अपने वरिष्ठों को सूचित करती है, जो स्थिति से चकित हो जाते हैं। कट मृत्यु के कारण का निर्धारण करने की कोशिश करती है, लेकिन असफल रहती है, इसलिए वह निष्कर्ष निकालती है कि वह रक्तस्राव से मरा। तभी एक कर्मचारी उनके पास आते हैं और उन्हें बाज का सोने का दांत दिखाते हैं। रोज फिर अनुमान लगाती है कि हवा में राख के संपर्क में आने वाले संक्रमित हो गए हैं, गल गई और लेक्स के टैटू हटाए गए थे।
उसने जिस पदार्थ
उसका प्रिंस अल्बर्ट भी गिर गया, लेकिन कोई इसके बारे में बात नहीं करना चाहता।
पा
दिखाई देने वाली एक अपरिचित रोशनी जो जहाज से नहीं लगती। पूर्व टीम मिलकर जांच कर रही है और इस दौरान पहली बार फुलमर गलती से अपने हाथ को घायल कर लेता है। इस बीच हटन अपने कमरे से भागने में सफल हो जाता है और हॉलवे में घूमने लगता है, बाहर निकलने का रास्ता ढूंढने के लिए दृढ़ संकल्पित। वह सीधे संचार की ओर जाता है। हालांकि ये एक गंभीर गलती साबित होती है।
ये।
रिग में दुर्घटना हो जाती है और वह अन्य लोगों के साथ कंट्रोल रूम की ओर भाग। पूर्व गुस्सा हो जाता है और दोनों लगभग लड़ाई में पड़ जाते हैं। हालांकि मैग्नस हस्तक्षेप करता है और उन्हें वर्तमान स्थिति पर ध्यान केंद्रित करने का आदेश देता है। वह चाहता है कि वे पोत को अपना मार्ग सही करने के लिए संदेश भेजें। फिर एक घोषणा की जाती है। पूरे क्रू को बनाया गया, उन्हें प्लेटफॉर्म पर लौटने और वहीं रहने की सूचना दी। वहां रुको, तब तक अंदर ही रहो। निर्देश। इस बीच आल्विन ने डेक के निचले हिस्से में बाज को ढूंढ निकाला और उसके लिए चिंतित हो गया। वह जल्दी से बाज के पास जाता है और उसे वापस आने के लिए आग्रह करता है। हालांकि बाज मना कर देता है और कहता है वह उस जल प्राणी को देखना चाहता है जो यह सब कर रहा है। आल्विन फिर करीब आता है, लेकिन बाज आक्रामक हो जाता है और उसका गला घोंटना शुरू कर देता है। फिर वह आल्विन में पानी थूकने लगता है। आल्विन का मुंह भयानक तरीके से खुला हुआ है, लेकिन इससे पहले कि वह बेचारे को मार सके, वहां कोई आ जाता है जिससे बाज भाग जाता है। इसके बाद ऑलविन जमीन पर गिर जाता है। कर्मचारी उसकी सहायता के लिए दौड़ते हैं और उसे पुनर्जीवित करने का प्रयास करते हैं, लेकिन उनके प्रयास विफल हो जाते हैं। कैट उसकी जांच करती है और निष्कर्ष निकालती है कि ऑलमैन की मृत्यु डूबने के कारण हुई प्रतीत होती है, जिससे जो असंभव है। दृश्य को देखकर दुखी होकर मैग्नस आंसुओं में टूट जाता है और दोषी महसूस करता है कि उसके दो कर्मचारियों की एक ही दिन मृत्यु हो गई और वह कुछ नहीं कर सका। दूसरी ओर रोज विभिन्न सामग्रियों के साथ उसकी प्रतिक्रिया को बेहतर ढंग से समझने के लिए राख के साथ प्रयोग करती है। बाद में वह मैग्नस से मिलती है और खुलासा करती है कि पदार्थ नहीं है, राख नहीं बल्कि जीवित गोले। जीव जैसे परजीवी ये जीव मेजबान में प्रवेश करते हैं और अशुद्धियों को हटाते हैं। वह दावा करती हैं लोग या जो लंबे समय तक राख के संपर्क में रहे हैं, समय के साथ ये कण और भी अधिक संवेदनशील हो जाते हैं। फिर दृश्य एक चिंतित फुलमर की ओर स्थानांतरित हो जाता है जो अपनी चोटों का निरीक्षण कर रहा है, और फिर बांस तक जो भयानक है, पानी को घूरते हुए।